Everyone, welcome back to my channel Determination Study Platform. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं रिजल्ट कब तक आएगा इसके विषय में, ठीक है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड की परीक्षा देने वाले सभी छात्रों के मन में ये विचार चल रहे हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा, और मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में रिजल्ट कब तक आएगा, इसका पूरे डाउट को क्लियर करके बताऊंगा कि कब तक आ सकता है, ठीक है। दोस्तों, अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। और दोस्तों, जैसा कि मैं बता दूं कि बोर्ड एग्जाम में कुछ प्रोसेस का कार्य होता है, तो प्रोसेसिंग क्या होती है, पहला नंबर जो होता है वो कॉपी चेकिंग, ठीक है। सबसे पहले कॉपियाँ चेक की जाती हैं। बोर्ड परीक्षा में लगभग तीन हफ्ते तक, तीन वीक तक कॉपियाँ चेक कराई जाती हैं शिक्षकों के द्वारा। कॉपियाँ चेक हो जाने के बाद से दूसरा जो हमारा प्रोसेस होता है वो मेरिट लिस्ट का, ठीक है। मेरिट लिस्ट कॉपियाँ चेक करने के बाद से मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है, जिसके लिए दो हफ्ते का समय लगता है, ठीक है। मेरिट लिस्ट तैयार करने में दो हफ्ता लग जाता है। उसके बाद से ये प्रक्रिया होने के बाद टॉपर लिस्ट तैयार किया जाता है। टॉपर लिस्ट तैयार की जाती है और फिर अंत में इतना प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद क्या होता है, ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाते हैं तो रिज़ल्ट अपलोड किया जाता है। और यूपी ये result W W W U P M S P dot com website पर अपलोड किए जाते हैं। तो दोस्तों, इन सभी बातों को जानकर यह संभावना व्यक्त की जा सकती है कि बोर्ड परीक्षा अपना परिणाम मई के दूसरे सप्ताह या तीसरे सप्ताह तक घोषित कर सकता है, ठीक है। क्या मतलब जो बोर्ड एग्जाम अपना रिजल्ट घोषित करेगा वो लगभग 10 मई या 20 मई के आसपास या बीच में कर सकता है। दोस्तों, जैसा कि हम आप सभी को बता दें तो रिजल्ट घोषित होने के संबंध में बोर्ड की तरफ से कोई notification नहीं मिली है। घोषणा होते ही Determination Study Platform आपको सबसे पहले सूचित कर देगा। तो thanks for watching this video, और यदि आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल। तो रिजल्ट आते ही सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा रिजल्ट के लिए कि कब आएगा, कब तक आएगा। notification जारी होते ही मैं आप सभी को बता दूंगा कि कब तक आएगा हमारा यूपी बोर्ड एग्ज़ाम टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट, ठीक है।